एक तरफ हम आजकल मीडिया में पढ़ते हैं सोशल मीडिया में भी खूब देखते हैं सुनते हैं कि हमारी सीमाओं के उपर चाइना पिछले कुछ वर्षों से हमें आखे दिखा रहा है आज ही देश के एक बहुत नामी गिरामी अख़बार में छपा है कि चाइना ने हमारे देश की कुछ धर्ती कुछ जमीन के उपर कबजा कर लिया यह हम सब लोगों के लिए चिंता का विश है सभी भारतवासियों के लिए चिंता का विश है उन लोगों से चाइना के सैनिकों से हमारे सैनिक उन से लड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ते अपनी पूरी बहादूरी के साथ हमारे सैनिक चाइना का मुकाबला कर रहे हैं बॉर्डर के उपर एक तरफ हमारे सैनिक चाइना का मुकाबला कर रहे हैं बॉर्डर के उपर तो दूसरी तरफ पूरे देश को सारी सरकारों को हर भारतवासी को हमारा भी फर्ज बनता है कि हम उनकी इस लड़ाई में कंदे से कंदा मिला के साथ दें हमारा भी फर्ज बनता है कि चाइना को कड़ा संदेश दिया जाए कि भारत ये बरदाश्त नहीं करेगा हमारा भी ये फर्ज बनता है कि हम चाइना का बहिशकार करें और उसको सक्त संदेश दें लेकिन पिछले कुछ वर्षों में हमने क्या किया एक तरफ चाइना हमें आँख दिखा रहा है हमारी जमीन पे कब्जा कर रहा है और दूसरी तरफ हम चाइना से अपना व्यापार बढ़ाते जा रहे हैं बढ़ाते जा रहे हैं बढ़ाते जा रहे हैं 2020 में हम लोगों ने चाइना से 65 बिलियन डॉलर्स का समान खरीदा 65 बिलियन डॉलर्स का समान खरीदा 2020 में और 2021 में हमने 95 बिलियन डॉलर्स का समान खरीदा पचास परसेंट बढ़ा दिया हम तो चाइना को और अमीर बनाते जा रहे हैं उनसे और समान खरीद रहे हैं उनको और पैसा दे रहे हैं हमारे ही पैसे से वो और हथियार खरीद रहे हैं और सैनिकों की भरती कर रहे हैं और हमारे उपर आक्रुमन कर रहे हैं ये तो सही नहीं है अगर किसी से जगडा हो तो हम उससे और समान थोड़ी खरी देंगे और ज्यादा समान थोड़ी खरी देंगे और क्या खरीद रहे हम चाइना से चपल खरीद रहे जूते खरीद रहे गदे खरीद रहे कुशन खरीद रहे चश्में खरीद रहे हैं यह सारी चीज़े तो हम भी बना सकते हैं हमारे देश में ज्यादा अच्छी बन सकती है जितनी चपल हम जूते हैं जितने गद्धें उनसे खरीदते हैं कुशन खरीदते हैं चश्में खरीदते हैं खिलोने खरीदते हैं मूर्तियां खरीदते हैं आ लिकुल बना सकते हैं हमारे भारत में क्या कमी है चपने खूब बनती है और बननी चाहिए गद्ये खूब बनते हैं कुशन खूब बनते हैं तक्या कूब बनते हैं मूर्तिया कूब बनती हैं खिलोने खूब बनते हैं यह ऐसा समान तो है नहीं कि हमारे देश में क्यों नहीं बन सकते हैं खुब बन सकते हैं और अगर हमारे देश में ये सारा समान बनेगा हमारे बच्चों को रोजगार मिलेगा सरकार को टैक्स मिलेगा हमारी अर्थ विश्था बड़ेगी हम अपना सारा काम एक तरह से अपने बच्चों की सारी नौक्रियां सारे रोजगार चाइना के लोगों को देते जा रहे अपने लोगों को अगर हम मौका दें सारा देश मिलके सारी सरकारे मिलके अपने व्यपारियों को अपने अद्योगपतियों को अगर मौका दें सारी सुविधाएं दें तो हम ये सारी चीज़े अपने देश के अंदर बना सकते हैं और अपने हजारों लाखों करोडों युवाओं को एक तरफ नौकरी मिलेगी और चाइना को कड़ा संदेश जाएगा कि हमें तुम्हारे समान के जरूरत नहीं है ठीक हो जाओ वरना तुम्हें हम मज़ा चेखा सकते हैं एक तरफ अपनी देश के पिछले चार पांच छे सालों के अंदर बारा लाख बार लाख व्यपारी उद्योग्पति अपना देश छोड़के चले गए बार चोड़के बाहर चले गए अपनी विवस्था से परिशान हो के अपने जैंसी से परिशान हो के अपने व्यपारी उद्योग्पति अपने देश के अंदर व्यपारी उद्योग्पति के अपने देश में धंदा करना मुश्किल हो गया लोग छोड़ छोड़ के भारत छोड़ के जा रहे हैं 12 लोग पिछले 5 साल के अंदर छोड़ के चले गए अपने लोगों को भारत के लोगों को तो भारत बगा रहे हैं और चाइना से सारा समार इंपोर्ट कर रहे हैं ऐसे देश कैसे तरकी करेगा। भारत को आगे तो भारत के लोग ही ले जाएंगे। इस कि बाहर से अमरीका से या चाइना से आके तो अपने देश को तरकी भी नहीं करें। अपने देश के लोगों को बाहर भेजने के लिए मजबूर करने की वज़ाए यह समय है जब पूरी दुनिया में जितने भारत के लोग हैं अपने देश के अंदर ऐसी व्यवस्था करें कि सारी दुनिया के भारत के लोग इंडिया आके और इंडिया के तरक्की करने लगाए दूसरी चीज जैसा मैंने कहा कि आज गंतंत्र दिवस के अफसर पे दो चीजों पे गौर करने की जोड़त है हमारे स्वतंत्रता सिनानियों ने जान की बाजी लगा के एक तरफ देश को अलब करा अंग्रेजों को विदेशियों को खदेड़ के बाहर बेज दिया और दूसरी तरफ जंतंत्र च्थापना की हमारी सरकार हमारत के लोग हमने कमविधान बनाया है यह देश हमारा है यह देश भारत के लोगों को है जनता सुप्रीम है एक सो तीस करोड़ भारत के लोग सुप्रीम है इनके उपर कोई नहीं है जनता की चुनी हुई सरकारे सुप्रीम है जनता वोट डालती है वोट डालके अपनी सरकार चुनती है वो सरकारे सुप्रीम है जो जनता कहेगी वही वो सरकार करेगी जनता के उपर कोई नहीं है जनता की चुनी हुई सरकारों के उपर कोई नहीं है लेकिन पिछले कुछ सालों में हम देख रहे हैं एक राजी ऐसा है जहां पे वहां के गवर्नर ने जनता की चुनी हुई सरकार ने इतने कानून पास करें इतने कानून पास करें गवर्नर कानून पे दस्खत करने को तयार नहीं है जो कानून जनता ने पास करे जो कानून जनता की चुने हुई सरकार ने पास करे क्या एक आदमी उन कानूनों को रोक सकता है जनता के हित के कानून जनता के लिए बने कानून क्या एक आदमी को अधिकार होना चाहिए कि वो जन्ता की अभिलाशाओं को जन्ता की कामनाओं को जन्ता के कामों को रोक दे ये तो जन्तंतर नहीं है इसलिए तो हमारे लोगों ने आजादी के लिए लड़ाई नहीं लड़ी थी एक और राज ये वहाँ पे वहाँ के मुख्य मंत्री ने गवर्नर को लिखा हम फलानी भलानी तारीख को अपनी विधानसबा का सत्र बुलाना चाहते है जंता की सरकार जंता की चुनई सरकार पूरा दिकार है वो जब मर जी विधानसबा का सत्र बुलाएं गवर्नर ने वापस लिखा क्यों बुलाना चाहते हो क्या काम है क्या करोगे विधान सबा का सत्र बुला के अरे वाँ विधान सबा का सत्र बुलाना में क्या गवर्नर पूछ सकता है सरकार से क्या गवर्नर पूछ सकते हैं सरकार से क्यों बुलाना चाहते हो मुख्य मंत्री ने जवाब दिया जी इसलिए बुलाना चाहते है गवर्नर कहता है मेरे को ये कारण मंजूर नहीं बुलाया जाएगा ये जनतंत्र नहीं है ये तो जनतंत्र का मजाक उड़ाया जा रहा है एक तरह से एक विक्ति विशेश के अंदर जनतंत्र को गुदाम बिना दिया गया है कई राज्ये ऐसे हैं मैं पढ़ता हूँ अखबारों के अंदर जहां पे चुनी हुई सरकारों ने अपनी अपनी इंवेस्टीज के वाइस चांसलर बनाए और वहां के राज्ये पालों ने वाइस चांसलर को बर्खास कर दिया डिस्मिस कर दिया कैंसल कर दिया रिजेक्ट कर दिया ये क्या बात है इसके लिए तो हमने अपने देश की अजादी नी ली थी इसके लिए तो अपने सिनानियों ने कुर्बानी नहीं करी थी और कई राज्य ऐसे हैं जहां पर दिन बदिन डे टू डे बेसिस पर चुनियो ही सरकारों को तंग किया जाता है तो आज 74 वे गंतंत्र दिवस के अफसर पर पूरे देश को ये सोचने की जरूरत है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे जनतंत्र के उपर भी एक डार्क काला साया पढ़ता जा रहा है उसको कैसे निप्टा जाए पूरे देश को इसके बारे में सोचने के जरूरत है दिल्ली के लोगों दिल्ली वालों पिछले साथ आठ साल के अंदर दिल्ली में आप लोगों ने जितने काम करे इतने विकास के काम करे इतने काम करे आज केंद्र सरकार की रिपोर्ट ये कहती है कि पूरे देश में सबसे कम महंगाई दिल्ली के अंदर है महंगाई तो है पूरे देश में है चीजे महंगी होती जा रही है पूरे देश में महंगी होती जा रही है लेकिन पूरे देश में सबसे कम महंगाई दिल्ली के अंदर है दिल्ली में महंगाई की दर है तीन प्रतिशत गुजरात में महंगाई की दर है साथ प्रतिशत हर्याना में महंगाई की दर है 7.8 प्रतिशत धाई गुना दिल्ली से जादा महंगाई है हर्याना में मद्यपरदेश में 7.5 प्रतिशत मद्यपरदेश में भी दिल्ली से धाई गुना जादा महंगाई है अगर कोई चीज दिल्ली में 100 रुपे की बिक्ति है तो हर्याना में और मध्य परदेश में 500 रुपे की बिक्ति है उत्ते परदेश में 6.8 प्रतिशक पूरे देश में आज सबसे सस्ती चीजे दिल्ली में सबसे कम महगाई दिल्ली में क्यों आज दिल्ली में बिजली मुफ्त है आज दिल्ली में पानी मुफ्त है आज दिल्ली में शानदार सरकारी स्कूल हैं और सरकारी स्कूलों में सारी शिक्षा मुफ्त है आज दिल्ली में सारी स्वास सेवाएं मुफ्त है आपको कितनी भी बड़ी बिमारी हो जाए सरकारी एस्पिताल में चले जाओ, सारा इलाज, सारे टेस्क, सारी दवाईया, सारे उपरेशन, सब कुछ मुफ्त है, महिलाओं के लिए बसों का सफर मुफ्त है, तीर थ्यात्रा मुफ्त है, बुजुर्गों को तीर थ्यात्रा कराके लाते हैं, तीर थ्यात्रा मुफ्त है, राशन म बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्त, बसों का सफर और तीर थ्यात्रा ये सारी चीजे दिली में मुफ्ते हैं जिसकी वज़े से आज सबसे कम महंगाई दिली के अंदर है दोस्तो मेरी केंदर सरकार से एक अपील है और इसको ये माना जाए कि शायद पूरे देश के लोगों की अपील है पिछले एक साल के अंदर कई सारी खाने पीने की चीजें जैसे दही, दूद, और भी बहुत सारी खाने पीने की चीजें गेहूं इन चीजों के उपर GST लगा दिया गया इनके उपर GST लगाने से ये सारी खाने पीने की चीजें बहुत महंगी हो गई एक आम अदमी के लिए आज अपना घर का खर्चा चलाना मुश्किल होता जा रहा है पहले इन चीजों के उपर GST नहीं होता था अब GST लगने की वज़े से ये सारी चीजे महंगी हो गई है मुझे पूरी उम्मीद है कि केंदर सरकार इन सब चीजों से GST हटा के और देश के लोगों को बहुत बड़ी राहत देगी महंगाई से राहत देगी GST के सिलसले में मेरी कई व्यपारियों से भी बात होती है आज GST जिस तरह से लागू किया जा रहा है इसमें धेरों कमिया है हमारे देश का व्यपारी टैक्स देना चाहता है 99% से ज़्यादा व्यपारी टैक्स देना चाहते हैं इमांधारी से काम करना चाहते हैं, मांदारी से टेक्स देना चाहते हैं लेकिन इतनी कथिन, इतनी जटिल व्यवस्ता हम लोगों ने बना दी कि कई बार न चाहते हुए भी व्यपारी को थोड़ा सा उल्टा सीधा करना पड़ता है हमें इमानदार वेपारियों की मदद करनी चाहिए पूरे GST के सिस्टम को सिंप्लिफाई करने की जरूरत है सिंपल बनाने की जरूरत है ताकि वेपारी इजी असानी से GST दे सकें और GST प्रनाहली को लागू कर सकें अभी तीन चाह दिन पहले में तेलंगाना गया था तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने बुलाया था वहाँ पे चार मुख्यमंत्री आये थे तेलंगाना सरकार ने एक बहुत शांदार कारेकरम शुरू किया है तेलंगाना में चार करोड की जनसंख्या है उन्होंने चार करोड़ लोगों की आँखों का टेस्ट करवा रहे हैं वो सारे हर आदमी बच्चा, बूड़ा, आदमी, औरत, जवान, गरीब, अमीर सबकी आँखों का फ्री में टेस्ट करा रहे हैं बहुत अची बात है जिन जिन की आँखों में कुछ गड़बर निकलेगी और लगेगा चश्मे की जरूरत है सरकार उनको फ्री में चश्मा देगी बहुत अची बात है और अगर जरूरत पड़ेगी जिन जिन लोगों को जरूरत पड़ेगी उनको सरकार फ्री में उनका उपरेशन करवाएगी तो एक तरह से पूरे तिलंगाना में चार करोड लोगों की आँखों का ख्याल सरकार फ्री में रखने जा रही है मुझे बहुत अच्छा लगा देखके और मैंने वहीं ऐलान किया मैं दिल्ली में भी इसको लागू करूंगा दिल्ली के अपने दो धाई करोड़ लोगों की सबकी आखों का सबकी आखों का फ्री में हम टेस्टिंग कराएंगे फ्री में चश्मे देंगे फ्री में उनका उपरेशन कराएंगे मुझे लगता है हमें सब लोगों को एक दूसरे से सीखने की जरूरत है आज तिलन गाना ने ये काम करा हम सीख के आए हम दिल्ली में करेंगे पंजाब के मुख्यो मंतरी भगवन तमान साब ने भी वहीं पे ऐलान करा उन्हेंने वहां जाके उसको चालू किया दिल्ली में उन्हें स्कूल अच्छे कर दिये तमिलाडू के मुख्य मंतरी स्टेलिन साब दिल्ली आए उन्हेंने दिल्ली के सरकारी स्कूल देखे उनको बड़ा अच्छा लगा उन्होंने जाके अपने सरकारी स्कूल अच्छे करने चालू कर दिया मेरे को याद है बच्पन से दसवी क्लास से सुनते थे दसवी क्लास से जब बच्चे होते थे तब से सुना करते थे केरला में स्कूल बड़े अच्छे है किरला में हेल्फ सिस्टेम बहुत अच्छा है मेरे को यह नहीं समझ़ा है याया इतने सालों से के न ऐसे हेल्फ और स्कूल अच्छा है तो इंसे सीख आपकी देश में हम लोगों ने क्यों नहीं कर लिया अभी तक हम एक दूसरे से क्यों नहीं सीखते मैं जैसे जैसे जितना जितना देश में घूम रहा हूँ मेरे को लग रहा है ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समधान हमारे देश के किसी ना किसी राज्य ने किसी ना किसी गाउने ना निकाल रखा हो हर समस्या का समधान निकाल रखा है हम लोगों ने किसी समस्या का समधान तमिलाडों निकाल रखा है किसी का मध्यपरदेश निकाल रखा है किसी का वेस्ट बेंगौल निकाल रखा है किसी का सामने निकाल रखा है लेकिन हम आपस में सीखी नहीं रहे आपस में सीखेंगे सारे देश की सारी समस्याओं का समधान निकल सकता है पर हम आपस में सीख नहीं रहे हम आपस में लड़ रहे हैं इतना लड़ते हैं हम आपस में इतना लड़ते हैं क्या जरूरत है लड़ने की अब ही आज कल मैं देख रहा हूं हम जुडीशिरी से लड़ रहे हैं बताओ जुडीशिरी से लड़ने की जजों से लड़ने की क्या जरूरत है यार यह अच्छा संदेश नहीं जाता पूरे देश के बलब सारी राज्य सरकारों से लड़ रहे हैं किसी को काम नहीं करने देते, सारी रज़ता, सरकारों से लड़ रहे है। स्चुडेंट से लड़ रहे हैं। वेपारीयों से लड़ रहे हैं। चूड़के, پ्यार और महबत के साथ, सारे एक दूसरे से सीखें BE पूरा देश 130 करोड़ लोगों का देश एक होके काम करें तो आपके देश को दुनिया का नमबर वन देश बनाने से कोई माई का लाल नहीं रोक सकता पिछले साथ सालों में आप लोगों ने दिल्ली के धाई करोड़ लोगों ने कमाल करके दिखाया है और मैं अब आप लोगों को कई सारी खुश खबरियां लेना चाहता हूं यह जो मैं कहने जा रहा हूं यह मैं नहीं कह रहा हूं पहला दिल्ली देश का स्टार्ट अपिटल बन चुका है सबसे ज़ादा स्टार्ट अप पूरे देश में दिल्ली में शुरू हो रहे हैं पिछले साल पांच हजार से ज़ादा स्टार्ट अप दिल्ली के अंदर हुए पहले बैंगलोर देश का नंबर वन स्टार्ट अप कैपिटल था अब बैंगलोर हमसे पीछे चला गया पिछली साल दिल्ली में पांच हजार से ज़ादा स्टार्ट अप शुरू हुए बैंग सबसे जादा electric vehicles पूरे देश में आज दिल्ली में थिकर रहे हैं पहले करनाट का EV capital था अब करनाट का नमबर टू आ चुका है दिल्ली नमबर वन बन चुका है जितने भी vehicles खरीदे जाते हैं दिल्ली में 10 प्रतिशत 10.2 प्रतिशत दिल्ली में जो नए वेहिकल्स खरीदे जाते हैं वो इलेक्ट्रिक वेहिकल्स खरीदे जाते हैं और करनाटका में 6.3 प्रतिशत वेहिकल्स इलेक्ट्रिक वेहिकल्स खरीदे जाते हैं दिल्ली देश का ग्रीन कैपिटल मेगा सिटीज के अंदर ग् बड़े बड़े शहर है। दिल्ली में आज प्रती व्यक्ति पर कैपिटा 9.6 स्क्वाइर मीटर एरिया में पेड या वन हैं। मुंबाई में 5.4 हैं। चन्नाई में 2.1 हैं। एहमदाबाद में 1.2 हैं। पूरे देश में बड़े शहरों में सबसे ज़्यादा पेड और सबसे ज़्यादा वन दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा डेंसिटी है। पूरे देश में जो टॉप के 10 सरकारी स्कूल हैं। पूरे देश में टॉप के 10 सरकारी स्कूलों में 5 सरकारी स्कूल दिल्ली के हैं। बहुत बड़ी बात है। देशवासियों के लिए बहुत गर्व की बात है। आज आपकी सरकार अपने पूरे बजट का 25 प्रतिशत हर साल पिछले 8 साल से हर साल 25 प्रतिशत शिक्षा पे खर्च करती है पूरे देश में शिक्षा पे खर्च होने वाला यह सबसे ज़्यादा बजट है कोई राज्य सरकार पिंद्र सरकार इतना पिजट शिक्षा पे खर्च नहीं करती है पिछले 7 सालों के अंदर दिन्दी के सरकारी स्कूलों में एड्मिशन देने वाले बच्चों की संख्या बहुत जादा बढ़ता है 21 प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है गौर्मेंट एंरॉल् सेरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं बहुत सारे लोगों को जानता हूं जो अपने बच्चोंका नामस प्राइवेट स्कूलों से कटा कटा कै सरकारी स्कूलों में बढ़ती करा RHEै पास होते पिछले साल 99.7% बच्चे पास हुए है 99.7% बच्चे प्राइवेट स्कूलों से 6% ज़्यादा बहतर नतीजे आए हैं दिल्ली के सरकारी स्कूलों में हमारी दिल्ली देश का हेल्थ कैपिटल बन चुकी है सबसे ज़्यादा डॉक्तर आज दिल्ली के अंदर है केवल अपने देश के अंदर नहीं दुनिया में भी सबसे ज़्यादा डॉक्तर आज दिल्ली के अंदर है दिल्ली में हजार लोगों पे तीन डॉक्तर है यह अमरीका से ज़्यादा है इंग्लेंड से भी ज़्यादा है कैनाडा से भी ज़्यादा है जपान से ज़्यादा है वहाँ पे ढ़ाई के नीचे-नीचे हमारे तीन से ज़्यादा डॉक्टर है प्रती हजार हमने बड़े-बड़े देशों को दिल्ली के लोगों बड़े-बड़े देशों को भी पीछे चपड़ दिया आज पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा CCTV कैमरे दिल्ली के अधर लगे थे सबसे जादा पिछले कुछ सालों में आपकी सरकार ने धाई लाख CCTV कैमरे लगवाए थे आज दिल्ली में पर स्कुएर माल 20 स्कुएर माल 1826 CCTV कैमरे है यह लंडन से ज़्यादा है सिंगपुर से ज्यादा है एरिस से ज्यादा है बड़े-बड़े देशों को पीसे चोड़ के च centro कि जब मैं छोटा बिच्चा था एक पिक्चर ऐन दिनों में उसमें गाना था कि इसको वाराया तो क्या किया उसको हराया तो क्या किया दारा सिंग को ह़राنت तो जाने मतलब कि यहरे गहरों को हराने से क्या फाइदा बड़े-बड़ों को हराओ तो जाने आज आज आपकी दिल्ली अमरीका को पीछे छोड़ रही है लंडन को पीछे छोड़ रही है सिंगापुर को पीछे छोड़ रही है न्यू-यॉक को पीछे छोड़ रही है वाश सब 130 करोड भारतवासी मिलके एक साथ अपने देश को आगे जाएं पर फिर से आप सब लोगों रंतंत्र दीवस की बहुत-बहुत शुब कामना हैं बहुत-बहुत बाई भात मता की बहुत